हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है SOL Solutions। मैं चंदन कुमार हाजिर हूं आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे अपने उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो सिक्स्थ सेमेस्टर के बीए प्रोग्राम के स्टूडेंट्स हैं और उनके पास में History का विषय है, चाहे वो बीए प्रोग्राम में SOL के अंदर हैं या फिर वो एनसीवेब के स्टूडेंट हैं या फिर वो स्टूडेंट्स दिल्ली यूनिवर्सिटी में किसी भी रेगुलर कॉलेज में पढ़ते हैं, परंतु उनके पास में बीए प्रोग्राम का कोर्स है और वो History के विषय को पढ़ रहे हैं। तो आज की नई वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे आज की इस नई वीडियो में शीत युद्ध का जो पहला चरण है उसकी एक और नई घटना। इससे पहले पहले चरण की एक डीप से घटना मैंने आपको बताई थी कि भाई सामूहिक शांति व्यवस्था का पतन किस तरीके से होता है और किस तरीके से अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में तनाव उभरता है। इससे पहले जो शीत युद्ध है, कोल्ड वॉर से रिलेटेड आप सभी के एग्जाम में कुछ और क्वेश्चन भी आते हैं जिसमें शीत युद्ध क्या था आपको एक्सप्लेन कर चुका है पूरा एकदम ब्रीफ और लॉन्ग वे दोनों में आप लोगों को हमने एक्सप्लेन किया। इसके अलावा शीत युद्ध के उत्पन्न होने के क्या कारण थे, कारणों के बारे में हम बात कर चुके हैं। शीत युद्ध जो है उसकी विभिन्न राइटरों ने, विभिन्न जो विद्वान हैं उन्होंने उनकी क्या परिभाषाएं दी है इसके बारे में हम बात कर चुके हैं। शीत युद्ध की क्या प्रकृति रही है इसके बारे में हम बात कर चुके हैं। इसके अलावा अब हम आज की इस नई वीडियो में हम बात करेंगे कि भाई शीत युद्ध का जो पहला चरण है उसकी एक घटना तो पहले ही होगी, आज दूसरे चरण हम एक दो घटनाओं को एक साथ डिस्कस करेंगे क्योंकि दोनों घटनाओं का एक दूसरे से लिंक है। ग्रीस संकट और ट्रूमैन सिद्धांत, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं crisis of Greece and Truman doctrine. तो भाई आप सभी को पता होना चाहिए कि जब जैसे ही 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो है वो ख़त्म हुआ तो उसके बाद में जो पूरा विश्व था, पूरे विश्व में दो महाशक्ति बची। आप सभी को पता है शीत युद्ध जब स्टार्टिंग में ही पढ़ रहे थे, एक अमेरिका और दूसरा सोवियत संघ। तो यूरोप में युद्ध के दौरान ही जो ग्रीस है, ग्रीस एक खूबसूरत देश है, अगर आप वर्ल्ड मैप में देखेंगे तो आपको ग्रीस दिख जाएगा यहाँ पर। और जो ग्रीस है इस पर नाजी, नाजी का मतलब है जर्मनी के जो नेता थे, तानाशाह के रूप में हम इनको जानते हैं, हिटलर, एडोल्फ हिटलर, उनकी पार्टी का नाम था नाजिज्म और उनकी विचारधारा भी थी नाज़ी विचारधारा जो थी, नाज़ी उनकी पार्टी थी। वो क्या करना चाहती थी, ग्रीस पे कब्जा करना चाहती थी, परंतु युद्ध के दौरान वो ग्रीस पर कब्जा नहीं कर पाई। लेकिन आगे चल के अगर हम देखें तो इटली की जो सेना है उसने ग्रीस पर आक्रमण किया और इटली को ग्रीस पर सफलता मिल गई। जब पहले इटली को ग्रीस की सफ-, ग्रीस की सफलता मिली तो आपको पता होना चाहिए कि जब सेकंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था तो दो अलग-अलग खेमे के बीच में चल रहा था। पहला था आपका धुरी राष्ट्र, आप सभी को पता है। धुरी राष्ट्र के अंदर आपका जापान, जर्मनी और इटली तीनों ही शामिल थे। जापान, जर्मनी और इटली, ये तीनों के तीनों ही शामिल थे। अब आप ये देखेंगे तीनों एक ही गुट में थे। तो इटली ने 1940 में जब ग्रीस पर आक्रमण करके उस पर अपना कब्जा किया तो आगे चलकर क्या होता है, हेलेनिक टापू नाम है, हेलेनिक द्वीप है एक। इस द्वीप पर आगे चल के इस द्वीप के थ्रू जो है वो नाजी सेना, जो जर्मनी की सेना है, वो भी क्या करती है, इस पे प्रवेश कर लेती है। और हमने ये भी पढ़ा था कि जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर 1945 में ख़त्म हुआ तो एक संधि हुई थी। उस संधि के तहत, याल्टा सम्मेलन के तहत आप सभी को याल्टा समझौता के तहत ये कहा गया था कि जो भी देश, जिसकी भी सेना युद्ध के दौरान जिस भी देश में, अगर वो उस देश में रुकना चाहती है तो वो रुक सकती है। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे युद्ध खत्म हो गया, लेकिन ग्रीस में इटली की और जर्मनी की दोनों की सेना वहाँ पर ही थी। अब भाई ग्रीस में इसी बात को लेकर आंदोलन चल गए। आंदोलन किसके विरुद्ध में चला कि भैया वो वहाँ से अपनी सेनाओं को हटाए। लेकिन ये जो आंदोलन थे ये दो अलग-अलग समूहों के द्वारा चलाया जा रहा था, जिसमें से एक थे मार्क्सवादी। अब ये मार्क्सवादी विचारधारा कौन सी होती है, आप सभी ने कार्ल मार्क्स की विचारधारा पढ़ी होगी, जिसमें एक ऐसी व्यवस्था जिसमें ये कहते हैं कि सब कुछ ऐसा नियंत्रण होना चाहिए जो सामूहिक होना चाहिए, जिस पे निजी अधिकार ना हो, जिस ऐसी व्यवस्था में सब कुछ सरकार का और सरकार सबको एक चश्मे से एक दृष्टि से देखे, कोई अमीर गरीब ना हो, कोई भेदभाव ना हो। ये एक तो वहाँ पर मार्क्सवादी लोग विरोध कर रहे थे, आंदोलन कर रहे थे, और दूसरे थे संकीर्णवादी। संकीर्णवादी मतलब ऐसे लोग जो तानाशाही ही थे। अब वहाँ पर आप सभी को ध्यान रखना है, लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में ये बात, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे ही अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर एक तो आपने देखा इटली की भी सेना है यहाँ पर, एक तरफ आप देखेंगे कि भाई इधर जर्मनी की भी सेना है, और उसी समय ठीक जो है ग्रीस जो है, ग्रीस पर इन दोनों व्यवस्था ये पूरी तरीके से लागू ना हो जाए, जर्मनी की जो विचारधारा पूरी तरीके से लागू ना हो जाए, इसके लिए जो ब्रिटेन है वो लगातार ही क्या कर रहा था कि भाई ब्रिटेन और अमेरिका लगातार ग्रीस की साम्यवादी गुट में शामिल ना हो जाए, इसके लिए सोवियत संघ के अधीन ना चली जाए ये, इसीलिए ग्रीस की वो लगातार मदद कर रहे थे। अब आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, क्योंकि आपको पता है 1917 में जब रूसी की क्रांति हुई थी तो सोवियत संघ का निर्माण हुआ था, और सोवियत संघ जो है वो सेकंड वर्ल्ड वॉर के बाद में दूसरी महाशक्ति बनकर उभरता है सोवियत संघ। तो भाई जिस तरीके से पूर्व यूरोप के देश ज़्यादातर सोवियत संघ के अधीन हो गए थे, सोवियत व्यवस्था से मिल गए थे, इनको डर था कि कहीं अमेरिका को और साथ ही साथ ब्रिटेन को, दोनों को डर था कि कहीं ये ग्रीस भी साम्यवाद के अंदर ना मिल जाए। इससे क्या होगा, जो साम्यवादी गुट है, जो सोवियत संघ है, वो उसको और बल मिलेगा, वो और ताकतवर हो जाएगा। और सही मायने में अगर हम बात करें तो शीत युद्ध आखिर था क्या? शीत युद्ध बिल्कुल यही तो था कि भाई उसके अंदर दोनों में से कोई भी गुट जो है वो शामिल ना हो, ये असल में शीत युद्ध था। इसके साथ साथ आप देखेंगे कि जो शीत युद्ध है इसमें ग्रीस, ग्रीस आप सभी को पता है कि इसी देश के बारे में बात कर रहे हैं, और यहाँ पर परंपरागत दृष्टिकोण से ब्रिटेन के प्रभाव वाला क्षेत्र था, यानी ब्रिटेन शुरू से ही इनकी मदद करता था। स्टालिन ने चर्चिल के साथ में एक समझौता किया था। अभी स्टालिन कौन है तो आपको ध्यान रखना है कि स्टालिन जो है सोवियत संघ सोवियत संघ का एक नेता था और उसने चर्चिल से एक समझौता किया था। इसके अंतर्गत क्या है कि भाई उसने कहा था कि भैया हम हम जो है ग्रीस में हस्तक्षेप नहीं करेंगे। परंतु आगे चल के आप देखेंगे, आगे चल के यूगोस्लोवाकिया एक देश है, इनके एक अध्यक्ष थे जिनका नाम टीटो था। उसके वजह से जो सोवियत संघ है उसके थ्रू क्या कर रहा था, ग्रीस में इंटरफेरेंस कर पा रहा था। ये 1948 तक जो है सोवियत संघ के और यूगोस्लोवाकिया के बहुत अच्छे संबंध रहे और इसकी वजह से ही सोवियत संघ जो है वो ग्रीस में इंटरफेरेंस कर पाया। अब ग्रीस में भाई विरोध हो रहा था, आपने देखा कि भैया वो लोग विरोध कर रहे थे और ग्रीस में गृह युद्ध होने स्टार्ट हो जाते हैं। साम्यवादी दल को सोवियत संघ क्या कर रहा था, हथियार मुहैया करा रहा था। वहीं दूसरी ओर जो ब्रिटेन है वो भी संकीर्ण जो सोच के लोग थे, जो पूंजीवाद को लाना चाहते थे, उनको इन्होंने सपोर्ट देना शुरू कर दिया। लेकिन उन्नीस सौ सैंतालीस आते आते ब्रिटेन खुद ही दिवालिया होने की कगार पे आ गया। ये दिवालिया होने की कगार पे आने का मतलब यह है ब्रिटेन खुद ही बहुत ज़्यादा कमज़ोर पड़ गया। अब यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो ब्रिटेन है वो ना केवल ग्रीस को बल्कि टर्की को भी, इसको भी सैनिक सहायता और आर्थिक सहायता देता था। परंतु उन्नीस सौ सैंतालीस में ब्रिटेन में इतनी दिवालियापन हो गया, इतना ज़्यादा हम कह सकते हैं कि ब्रिटेन कमज़ोर हो गया, तो वो उसको मदद नहीं दे पा रहा था। और मदद ना देने की वजह से ब्रिटेन ने ग्रीस से बाहर रहने का निर्णय ले लिया और कहा कि भाई ग्रीस के मामलों में अब हम निर्णय नहीं लेंगे, ग्रीस के मामलों में हम हस्तक्षेप नहीं करेंगे, क्योंकि हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था है वो ख़राब है। अगर हम उसके अंदर हस्तक्षेप करते हैं तो हमारे देश की जो, जो सेना है वो और कमज़ोर हो जाएगी। ठीक है, इसी वजह से जब ब्रिटेन ने वहाँ पर मदद करना शुरू कर बंद कर दिया तो उसी समय सोवियत संघ ने ग्रीस में साम्यवाद का अपना प्रभाव बनाना शुरू कर दिया। इस घोषणा के कुछ दिनों बाद ही आप देखेंगे कि ब्रिटेन में इस घोषणा से ग्रीस तथा जो टर्की के लोग हैं वो छः सप्ताह तक उसने सहायता बंद करेगा। इसने इस बात की घोषणा कर दी किसने, ब्रिटेन ने, कि भैया मैं अब सहायता नहीं दूंगा। इसके परिणाम स्वरूप अमेरिका की सरकार ने सोचा अगर ब्रिटेन इसको सहायता नहीं देगा तो ये बड़े ताकतवर और संसाधन से परिपूर्ण प्रदेश है, जो कि आप देखोगे तुर्की को कि वो एशिया अफ्रीका उसमें जोड़ने का भी काम करता है यूरोप को, तो कहीं ना कहीं सोवियत संघ को फ़ायदा मिल जाएगा। अमेरिका को ऐसा लगता था कि भैया हम इस मामले में पिछड़ जाएंगे, इसीलिए आगे चल के अमेरिका के उसी समय राष्ट्रपति निर्वाचित हुए थे जिनका नाम था ट्रूमैन। ट्रूमैन ने यह घोषणा करी, कब, 12 मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस को घोषणा करी कि भैया अब जो है ग्रीस की ब्रिटेन तो मदद नहीं कर पा रहा, तो अब हम मदद करेंगे, हम निर्णय लेंगे, हम मदद करेंगे। अब इस बात का जो निर्णय है वो अमेरिका की आगे चल के कांग्रेस यानी अमेरिका की संसद में हुआ और इसके बाद में अमेरिका की संसद में ही 400 मिलियन डॉलर की हेल्प की बात हुई। ये 400 मिलियन डॉलर जो हेल्प है वो किसको दिया जा रहा था, ग्रीस को और तुर्की को दिया जा रहा था, ताकि वो उस क्षेत्र पर सोवियत संघ का जो प्रभाव है वो ना बढ़ जाए।
ट्रूमैन की जो ये घोषणा थी, ट्रूमैन की घोषणा से क्या है कि भाई सोवियत संघ को आघात लगा। सोवियत संघ को आघात लगने का मतलब ये था कि ये जो घोषणा थी, सीधे मायने में अगर हम बात करें तो सोवियत व्यवस्था ग्रीस में और तुर्की में ना फैले, इसीलिए अमेरिका ने क्या किया था, इस घोषणा की, इस नीति की घोषणा करी। और वहाँ पर जो भी लोग थे, जो भी साम्यवाद के चंगुल से निकलना चाहते थे, उन्हें हथियारों की और साथ ही साथ उन्हें पैसों से मदद देना स्टार्ट कर दिया। इसके साथ साथ हेनरी ने अपनी पुस्तक, एक उनकी बुक थी, आ, उनमें वैचारिक संघर्ष का नाम दिया था, जिसमें अब ये पूरा का पूरा जो सिद्धांत था सोवियत व्यवस्था को ग्रीस में रोकने के लिए जो 400 मिलियन अमेरिका की तरफ से ग्रीस और तुर्की को दिया जा रहा था ताकि वो सोवियत संघ के प्रभाव को रोक सके, इसे ही ट्रूमैन सिद्धांत या ट्रूमैन डॉक्ट्रिन कहा गया है। ग्रीस की सफलतापूर्ण सहायता के माध्यम से ट्रूमैन ने पूरी दुनिया में ये एक एग्जाम्पल दे दिया, ये स्थापित कर दिया था कि चाहे साम्यवाद किसी भी रूप में अगर अमेरिका को पिछाड़ने की कोशिश करेगा, अमेरिका से आगे निकलने की कोशिश करेगा, या फिर वो अपनी व्यवस्था को अमेरिका से ज़्यादा फैलाने की कोशिश करेगा, तो अमेरिका आर्थिक रूप से भी देशों की सहायता कर सकता है। यदि साम्यवाद से किसी देश को खतरा है और वो चाहता है कि साम्यवाद से उसकी रक्षा की जाए, तो अमेरिका जो है वो ऐसे देशों की सहायता करेगा। ये भी इसके अंदर आप लोगों को लिखना है। इसके साथ साथ यदि साम्यवाद से खतरा हो तो अमेरिका की जो विदेशी विभाग है उसके जो विदा उस समय जॉर्ज कैनन थे, उन्होंने तर्क दिया कि भैया सोवियत संघ के रूस, जो सोवियत संघ रूस है उसे शक्ति को नियंत्रित करने में आवश्यकता है और हमें क्या करना पड़ेगा, ऐसे ही देशों की मदद खुलकर करनी पड़ेगी ताकि हम सोवियत व्यवस्था को फैलने से रोक सकें। इसके बाद में अमेरिका और नरम ना पड़ जाए और सोवियत संघ अधिक ताकतवर ना हो जाए, इसीलिए कैनन ने क्या किया, ये जो 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर है, 400 मिलियन अमेरिकी डॉलर है, इसकी हेल्प करने की घोषणा करी। ट्रूमैन ने शीत युद्ध के साथ साथ राजनीतिक रूप से जो प्रतिद्वंदता है उसको भी दर्शाने की कोशिश करी। ट्रूमैन सिद्धांत ने किसी भी देश की विदेशी शक्ति का, विदेशी कोई भी ताकत हो, कोई भी महाशक्ति हो, उसको अगर हेल्प चाहिए तो उसकी हेल्प करने की उन्होंने डायरेक्टली बात कर दी थी और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर साम्यवाद के प्रचार को, प्रचार प्रसार को रोकने की इन्होंने घोषणा कर दी थी। इसके साथ साथ जो सोवियत साम्यवाद है उसकी जो ये प्रक्रिया है वो अमेरिका के अंदर हस्तक्षेप ना कर पाए, इसके लिए इन्होंने क्या किया था, सोवियत संघ को पूरी दुनिया से अलग थलग करने की नीति अपनाई थी, जैसा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में भी हुआ था। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद में ज़्यादातर देशों ने अपना आर्थिक विकास अलग तक लग रहकर करने की कोशिश करी थी और यही अमेरिका ने नीति अपनाई कि भैया हम क्या करते हैं, हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर सोवियत संघ के प्रचार प्रसार को रोकना चाहते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सोवियत संघ का जो दूसरे देशों के साथ मेल मिलाप है हमें इसको ही धीरे धीरे ख़त्म करना होगा ताकि हम आराम से पूरी दुनिया में अपने पूंजीवाद को फैला सके।
इससे दोनों के बीच में वैचारिक क्या हो जाती है, लड़ाई, एक वैचारिक संघर्ष उत्पन्न हो जाता है और दुनिया को लगता है कि शायद इससे भी दोनों के संबंध खराब हुए और शीत युद्ध को बढ़ावा मिला। तो एक घटना ये भी थी, आज आपने इसके बारे में भी डिटेल से पढ़ लिया। ट्रूमैन सिद्धांत, ट्रूमैन सिद्धांत आप बोलते हो तो आप लोगों को अब ये पता चल गया होगा कि आखिर ट्रूमैन सिद्धांत क्या था। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो आप इस वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि अगली वीडियो जैसे ही आप लोगों के लिए आए तो उसका जो भी आप लोगों के लिए कंफर्मेशन है या जो भी आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेशन है वो आप लोगों को मिल जाए। इसके अलावा अगर आप हमसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो इस तरीके से हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी के लिए वेरियस लिंक दिए हुए, अगर आप लोग हमारे स्टडी चैनल में ज्वाइन होना चाहते हैं तो ज्वाइन हो सकते हैं। इसके अलावा आप लोग अगर अपनी कोई भी पर्सनल क्वेरी है तो वो हमें इंस्टा के माध्यम से भी शेयर कर सकते हैं, जिसमें पर्सनल आईडी भी मैंने आप लोगों के लिए लिखी है, आप वहाँ भी अपने डाउट्स को शेयर कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारे ऑफिशियल जो भी अकाउंट है उसको भी फॉलो कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं हम आपसे अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।